हेलो फ्रेंड्स, दसीस क्लासिस में आप सभी कर स्वागत है और आज हम लोग जेपेसी के पेपर टू करने वाले हैं और इसके तर आज हम लोग मांजी सासन वज़स्ता करने वाले हैं और मांजी सासन वज़स्ता हमरा संथालों से संबंदित है संथाल जंजाती से संबंदित है संथाल जंजाती किस तरह का मनलब संथाल जंजाती का किस तरह का प्रसासनिक वहस्ता था या सासन वहस्ता था तो उसको आज हम लोग देखने वाले हैं लेकिन वो देखने देखने पहले शिवार देख लेते हैं संथाल लोग जारकन के सब्सक्राइब पाए जाते हैं इसे निपाल और बंगलादेस में आपको संथाल पाए जाते हैं तो नेपाल में पाए जाता है बंगलादेश में पाए जाता है इंडबर्ट यहां त्रीपुरा तक पाए जाता है आसाम में पाए जाता है बिहार में बंगाल में जारकंड में उडिसा में चतिस गड़ में तो इतना सारा जगह आपका पाए जाता है अबना यह प्रवी भारत में आपका संधल लोग पाया जाता है इधा से देखेंगे मुंडा लोग भी समय पाया जाता है इसे यह सब इलाके में इस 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 अलोग प्रोटास्ट अलड प्रजातिक आता है पहला अज दूसर आस्ट्रिश्टिक भासा बोलने वाला था यह अज़ेश्टिक भासा बोलने वाला लोग था संधल भी उससी भासा परिवार से आता है तो इसलिए मंडा संधल का यह इलाका जो है राने वाला तो इलाका यह की है ऐसा मत सोचेगा कि मंडा और संधल लोग सिर्फ जारकन मरता है तो ऐसा नहीं है ठीक है आपका इस पुकर ऑब पूरे भारत ने मिलता है। सबसे ज्जादा ऐसे अब सब – 32 ज् effort सब्सें ज्यादा संक्या संथालों कि यह है कि इसका सासन विवस्था सक्षा काशे था तो कुछ जगह पे यहां तीन चरण में दिया हुआ है, कुछ जगह आपका चार चरण में दिया हुआ है, और यह सबसे विश्थित सासन वरस्त है था जाकन के जितने अधिवासी है उसमें से, बाकि दूसरे लोग थे, जैसे उराम लोग का है, चाफीर आपका नागवनसी ल देखते हैं, एक ही बुक में तो एक जगह तीन भी दिया हुआ है और चार वाला भी मेंसन किया हुआ है, तो देखते है, देख लेते हैं, राकि एकजाम में जैसा होगा कर लिजिए अगर, तो प्रसाश्तिक विभाजर में है कि अपको शुरुवात में आको मोडे होड था फिर आपका परगना है फिर आपका खुट या खुट परिश्चद है खुट परिश्चद परगना मोडे होड ये एक तरह का देश्टे का दिश्टिक होना है दूसरे में है कि यह कि यहां मांजी है या देश या देश या दस मांजी देस कहिए यह दस कहिए, कहीं पर देस दिया हुआ है, कहीं पर दस दिया हुआ है, तो हम दुनों नाम दे दिया है, उसके बाद यहां मोडे मांजी, पर यहां मोडे मांजी, पर प्रगनेत और यह दिसुम परगना, तो यह देखने का दो दिश्टिकोन, एक इस दिश्टिको गुंसे वह बागी बहुत सारे अधिकारी लोग थे तो अधिकारीयों कभी यहां है यहां तो करीव 3 श्तर है यहां करीव चार इस्तर का दिखा रहाँ और यहां करीव नौ से दस यहां नौ है और एक दस्वा मांजी को ले लिए तो दस्वा आपका आपसर लोगता हुआ जो काम करता था इस मांजी साचन वयस्था के तहत तो अब देखते हैं ऐसे क्या है सबसे पहले देखते हैं मोडे होड ठीक है तुछी मोडे होड आपको सबसे गाओं के स् और यहां पर आपको पांच पंच था पांच लोग लेजिए आदमी पांच आदमी मोड़े से पांच की इसका मतलब होता है और होड़े इसका आदमी होता है ठेके तो मोड़े होड़ यहां पांच आदमी एक पंचायत को चला रहा था है इसके लिटल मिनिंग यहए mोड़े होड़ का पांच आदमी और यह गाउं किस तर पे था और इसका जो प्रमुक था वो था आपका मांजी था अब मांजी के उपर जाता है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर आपका उसके उपर में आपको परगना को लिया गया है और परगना में आपका करीब आपका 15 से 20 गम आजाता है ठीक है और इसमें देखते हैं कि यहां पे मांजी है तो मांजी आपका गाउं के स्थर पे है ठीक है और ये देस या दस मांजी या मोडे मांजी ये करीब पांच गाउं के स्थर पे है पांच से आठ गाउं ठीक है मुड़े मांजी या देस मांजी आपका पांच से आठ गाउं के स्थर पे है फ्रकनेत आपका पंदरह से बीस गाउं के स्थर पे है और ये दिसुंबर गना आपका सतर से असी गाउं में ठीक है मांजी मोडे मांजी या देश मांजी मोडे मांजी या देश मांजी ठीक है देश कोई कहीं दस भी कहा गिया है क्यों कहा गिया है वो उस concept पे भी आएंगे अभी उसके अलावा यहां प्रगनेत है तो परगना में प्रगनेत है परगना यहां पे है तो परगना में परगनात है, ठीक है, अब खुट परिश्यत इसको लोबीर भी कहा जाता है, ठीक है, खुट परिश्यत को लोबीर भी कहा जाता है, वैसे, ठीक है, यह किसी बुक में नहीं मिला है, तो चुकि यह मिला है, तो इसको मेंसन कर दिये, खुट परिश्यत, ठीक है जातवर कुछ जग़ों ता आप दिसम पर्गणा भी नहीं मिलेगा, इसी पर्गना तक में छोड़ दिया गये है, लेकिन एक प्सक्रृश को जग है, जाता है, संथालों लोग जहां है, सभी जग कई पर्गना को पे जाता है, कुछ जग कई दिसम पर्गना को पोष्ट इसा इनको दिस्वाम गुरु भी कहा जाता है दिस्वाम परगना दिस्वाम गुरु तो कुछ तो मिली रहे तो इस लेवल पर सबसे उचे लेवल पर दिस्वाम परगना है लब 37 गाओं के ये पर स्तर पर तो उसी स्तर का गुरु इनको माना गिया है नहीं बहुत बड़ा गुरु माना गिया है इसलिए इनको सिवाम जी को अपको दिस्वाम गुरु भी कहा जाता है एक similarity मिल रहा है तो दिस्म नाम को चीज तो था बले कुछ ही जगा था दिस्म लेकिन दिस्म जरूर था क्योंकि वरना सिवस्वाइन जी का नाम ये होता नहीं तो यह हो गया का basic structure कहीं पे तीन वला है कहीं पे चार वला है अब यहाँ पे देखिए मोडे होड होड मतलब आदमी मोडे most probably 5 होता है यहाँ पे देखिए जो मोडे मांजी है यह 5 मांजी मिलके आपका मोडे मांजी बनता था 5 मांजी मोडे मांजी मोडे मतलब यह 5 होना चाहिए मांजी तो यहाँ है यह गाओ किस तरके मांजी है और यहाँ पे 10 इसलिए कि जब यहाँ 5 आ रहा है मोडे मतलब 5 यहाँ यह मांजी के साथ 5 आदमी काम करेगा यहाँ 5 मांजी है यहाँ 5 मांजी है यहाँ गिंती में आ तो जब गिंती वाला चीज हो रहा है तो यहां 10 मांजी क्यों नहीं हो सकता है मोडे मांजी या 10 मांजी इस लॉजिक के तरह मुझे लगता है कि 10 मांजी यहां पर हो सकता है लेकिन जाजातर बुक में आपका देश मांजी दिया हुआ है जो नाम है वो देश मांजी है, दस मांजी नहीं है, दस मांजी सिब एक बुक में मिला है, दस मांजी, ठीक है, बाकी देश मांजी इसको कर, देश मांजी या मुड़े मांजी, ठीक है, तो अलग लग बुक में अलग है, तो मैं यह आप बस मिला के बता जे रहा हूँ, अंतर ग्रामीन संस्ता है अलग गाम में भी करकुछ अगर प्रॉल्म सा रहा है तो उसको वह सॉल्व करेगा अपका प्रग्नेत ठीक है अपर नियुक्त एक और कास्ची था यापका बिटलाहा भी दे सकता था टीक है और इसी पर ग्रग्नेत पका यो एक एसिस्टेंट करें तो दसमाझसी पर्गनेत के असिस्टेंट भी था पर उपर टीक है तो इसको अच्छछ से indemप tai कि क्या है तो प्रग्नेत हिसको अच्छ नहारेаньं देण करें तो ना है लेकिन आया वह कुश्य नहीं तो अब देखते हैं अधिकारियों पेकए करके तो अधिकारी है अब इसके सबसे फ़ले आपको मांजी हो जाएगा शब्से important इंसान और ये गाउं के स्थर पे था और गाउं के स्थर पे इसका बहुत सारा काम था और सबसे important important गई है कि आपको जो प्रसाश्टिक वायजता था गाउं में कुछ भी जमिला होगा तो सब अपका मांजी समालेगा ठीक है और गाउं में जितना सब छोड़ा छोड़ा जमिला होता है जिसे मनलो कि आपका कोई अपहरन हो जाता है चोरी डक्यती हो जाता है या पी आपका डायन भूत का कोई केसा जाता है या पी कोई किसी का खेतु चरा देता है चोरी हो जाता है तो सब केस को यह समलता था मानजी को देखबाल करना होता था और इसकी अलावा है कि मानजी आपका मानजी थान का भी देखबाल करता था और जाहेड थान में क्या-क्या चीज़ हो रहा है उसका भी वो देखबाल करता था तो यहां देखिए मांजी थान और जाहेड थान दोनों अलग अलग चीज़ है तो मांजी थान बिसके लिए जो आपका जो उस गाओं को बसाया था जो मांजी उसका जो पुर्वज है उसका जो जहां पे आप समाधी का लिजिए तो उस वो जगह था मालब एक चम्रा टाप क यह लोग का पंचायत का बहुत सा इंपोर्टन डिसिजन्स आपका मांजी थान में ही लिया जाता था ठीक है यह अभी है भी क्योंकि अभी वस्तक तो है ठीक है तो मांजी थान में गाओं का इंपोर्टन डिसिजन्स लिया जाता है ठीक है और जाहेड थान में आपका इलो कि आहिए नेम का पेंड़ी ओता है और फिर आपको क्या करता है मुह gefेण पूजा और यह लोग का और माजी थान जो उसका पुर्वज था है पुर्वज परोज जो अपना जहां पे उत डिपनाव यह आगा तह से उत जांज क्रेढक कर तो इसका जमांजी तो चनब आधान वह था कि सब्सक्रांण दलगा हुए तो चन्ल भी लगए तब लेकेसे. लेकिन जो आपको क्या कहेंगे कि बोंगा लोग जो होता था बोंगा का जो पेंड सब्सक्राइब करता था कि अगर कोई पेंड मर गया तो मांजी नाइके को कहता था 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 कि तुम जाके मदब उस पेंड को ढटा दो और दूसरा पेंड लगा दो ठीक है? और नाइके वहाँ पे दूसरा पेंड लगा देगा यह तीसरा चीज उसके अलावा है कि जो मरा हुआ पेंड है उसका लकड़ी को पर गाउं में बांड देगा उलो यह भी कौन करवाता था? तो मांजी करवाता था उसके अलावा गाउं में अगर कोई त्याहार है तो मांजी यह इंस्वर करता था कि सभी लोग उसमें भाग ले पाटिसिपेट करें किसी गर में साधी हो रहा है, किसी गर में मौत हो रहा है किसी गर में बच्चा पैदा हो रहा है तो सभी में सब आदमी लोग पहुंचे वहाँ पे उसको ये इंस्वार करता था अपका मांजी तेक है उसके अलावा अगर पाकर्तिक आपदा आ जाता था तो आपदा के समय भी जंदा का देखभाल करने का काम करता था तो मांजी करता था इसके अलावा जो दूसरे अक्टिविटी थे पर सास्निक और जो न्याई के अक्टिविटी थे वो तो मांजी करी रहा था तो आप देख रहे है कि मांजी कितना इंपॉर्टन्ट अधिकारी था अब इसके अलावा कौन था तो आप देखते हैं ये नौ अधिकारी था तो नौ अधिकारी क्या करता है तो वो देखता है तो सबसे पहले आता है प्रानिक तो प्रानिक है कि आपका मांजी का आपका असिस्टेंट का काम करता था अगर मांजी नहीं है गाव में तो उसका आपका जो गाउं में जो लोग रहता तो उसका character का वो देखभाल करता था किसका अच्छा character है नहीं है क्या करन है उसको वो देखभाल करता था उसके अला साधी बैया वगरा का भी वो देखभाल किया करता था तो साधी और जो लोगों का character है उसको देखवाल कौन कर रहा है तो यह जोग मांजी कर रहा है और यह जोग प्रानिक है इसके बाद तो जोग प्रानिक से character मत जोड़ियेगा जोग से इसको जोड़ियेगा प्रानिक से नहीं जोड़ना है जोग से जोड़ना है तो जोग मांजी क्या कर रहा है कि आपको जो कैटर है गाउं का वो देख रहा है साधिविया वाला काम देख रहा है तो उसी चीज को अगर जुग मांजी नहीं है तो जुग प्रानिक उसके काम को देखेगा मांजी नहीं है, तो प्रानिक देखेगा, जोग मांजी नहीं है, तो जोग प्रानिक देखेगा इसको उप जोग मांजी भी कहा जाता था इसके अलावा है कि यहाँ पर गाव में एक नाय के नाम का अधिकारी होता था और यह धार्मिक अदिकारी होता था, धार्म इसके कंडॉल में होता था प्रसासन और न्याय ववस्था मांजी के कंडॉल में, धार्म नाइके के कंडॉल में धार्मिक कोई डिस्पूट भी होता था, तो इसका देखवाल कौन करेगा, तो और नाइके करेगा और अकर नय के ने रहेगा तो उसका जग या उससे एक सहायक के रूप में आपकर कुडूम नय के था इसका एसिस्टेंट के रूप में तो धार्मी को भला नय के इसके बाद आता है पर गोडे तो गोडे था प्वाद संदियस वहाग का काम क्या करता था देता था मिटिगोटिग होता था तो सब वो इंस्वार करता था कि सब लोग वहां पर आ जाए उसके बाद है भागदो परजा तो भागदो परजा है कि आपका जो गाओं का एल्डरली लोग था मलए जो बुढ़ापुर का लोग था उसका भी को इंपॉर्डेट निजिजन तो हर महला में आपका भुद्दो होता था और अगर कुछ घटना घट गिया तो जब बाद है आपका lesser tangoi ठीक है तो lesser tangoi गाउं का सुरच्छा का काम करता था गाउं से बारी अगर कुछ अटेक हो रहा है तो उसका सुरच्छा अला काम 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 करेगा तो lesser tangoi करेगा ठीक है और अगर गाउं में कोई crime कर दिया है तो उसका गरतारी करना है तो गिरत्तारी कौन करेगा तो मांजी के कहने पे चौकिदार उस व्यक्ति को गिरत्तार करेगा तो गाह में इतने सारा अधिकारी था मुख्या में विले पांच को ले लिया जाता है वैसे जो प्राणे के है जो मांजी है जो नाइके है गोड़े था मांजी है यह लोग को पांच ले लिया जाता है और उस पांच को कहा जाता है कि मोड़े होड यह से मलब मांजी हो गया जोग मांजी हो गया प्रानिक हो गया नाइके हो गया गोड़ेत हो गया यह पांच को कहा जाता है मोड़े होड पांच आदमी पांच इंपर्टन्ट आद और यह आपका मोड़े होड़ वाल है यह मांजी जो मांजी प्रानिक नाइके गोड़ेत बाकी यह लोग भी अधिकारी था तो साथ साथ काम कर रहा था तो यह तुछ लिए काम कर रहा था अब इसके दिखिए आश्चे न्याय ववश्था को देखते हैं तो न्याय इसमेंशे डेड़ के फाइन लगता था क्रिमनल कर कोंगेसे डेड़ के फाइन देजें गरेला दर्ण में छोट जायी है तेग Mahar है मालों को सेक्स्वल क्राइम हो गिया है जैसे कि मालों बरतकर रीप एगर हो इसको अगर वह उस लड़की वह अपना लेगा अपना लेगा तो काम खतम पतनी बन गिया उसका अगर नहीं अपना या उसको तो फिर उस आदमी को उसको बिटलाहा कर दिया जाता था बिटलाहा मनले आपका वो सुसाइटी से या फिर जाती से उसको बाहर कर दिया जाता था बिटलाहा ठीक है इसके लिए बिटलाहा यहां पे है जाती से बाहर जाती से बाहर कर दिया गिया बिटलाहा में ठीक है बिटलाहा में बिटलाहा में बिटलाहा में बिटलाहा में बिटलाहा होता था कि आपका रोटी बेटी का संबन्द यादि आपके खाना पीना का संबन्द आपके साधी भी आपके साथ कोई नहीं करेगा ठीक है आपके साथ तंबाकू वेगरा भी कोई नहीं खाएगा ठीक है खाना पिरना कुछ भी नहीं होगा आपके साथ दिश्तेदारी आना जाना वेगरा सब बंद हो जाता है और अगर बिटलाह से बचना है तो आपको क्या करना है कि आपको पुरे गांग को आपको पार्टी देलना है एक तरह से कहिए ठीक है और उस पार्टी को कहा जाता था अपका जोई जाती जोई जाती एक टर्म है जो उस पार्टी को कहा जाता था इसमें है कि पुरे गांग को आप चावल दाल खसी वेगर आ टो बात प्र वह अपकर माफ हो जाता है उसके बाद पिर वूँद्यी सेक्षा और आता है कि अगर कोई लेडी कुरह अन्य लड़की प्रेगनट हो गयी प्रेगनेट हो गई है तो वहाँ पर दो कुसा आता है एक केस आता है कि लड़की जुसे प्रैगनेंटी वियोसेज को पहचान ले अगर उसको पहचान लेगी तो उसको खा जाएगा तुम अपना लो ठीक है और नहीं अपना एगा तो फिर वही बिटला वाला केला पे जाएगा और अगर लड़की लड़का का नाम नहीं बताती है तो फिर उस परिवार को उसका दंड मिलता है उसको बिटलहा दे दिया जाता है और उस परिवार का काम है कि उसको लोग क्या करते हैं कि अब पुजा पाट का जो पवित्र करने के लिए आपको पुजा पाट का सामगरी द कर रहा है वो चीज को देगा वो सब देगा तो फिर से वो समाज का अंज या गाओं का हिस्सा बन जाएगा तो इतना सारा चीज था आपका इसमें जो न्यावर रस्ता में था भिसके लिए था उसके अलावा कुछ-कुछ और था एक बुक में आपको एक और मिलेगा क्या हीर और बिसके लिए कुछ-कुछ-बुक में जब हींडी में उसी बुक का हिंदी वर्जन देखेगा तो वहां पे नाएके दिया हुआ है और बाकि यहां पे भी नाएके ही है लेकिन उसी के जब में भी गूगल टाश्टेट किया होगा तो हपे हीरो और हीरोईन लिखती है इ ठेक है? और उसके अलव रूप में श्टार करन अपर में, यह भी परगणाँ से जो अपील होता था उपर में, ठेक है, परगणााँ के उपर जो परगनेत जो अपील करेगा उपर में, तो उस case को सेंद्रा बैंसी भी सुन सकता था और ये विसकी लिए आपको सिकार से संबंदी था सिकार परिश्चत था ये सिकार से संबंदी था उसके बावजुद जो civil matters होता था उसको ये सुन लेता था और इसको भी आपको बिटलाहा देने का दिकार था परगनेत को बिटलाहा देने का दिकार है संद्रा बैंसी को बिटलाहा देने का दिकार है दिसुम परगना बगरा बिटलाहा देने का दिकार है तो गाउं के स्तर पे नहीं है काउं के उपर से जैसी जगा परगना के स्तर पे दिसुम परगना के स्तर पे तो आप इक बिटलाहा दे सकता है और सेंद्रा बैंसी भी जो सिकार परिश्ट है ये भी आपका बिटलाहा दे सकता है तो इतना सारा चीज था आपका मांजी साचनवाज़ता में आप नेक्स वीडियो में देखते हैं किछी आलग साचनवाज़ता को Thank you